हाय फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे से kitchen tips other useful tips friends, जो कि हमेशा की तरह बहुत ही अच्छे होंगे। तो आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें, वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं, देखते हैं कौन सी अपनी पहली टिप जो कि बहुत ही यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी फर्स्ट बहुत ही यूज़फुल टिप्स है इस तरीके से प्याज को लेके। प्याज का यूज़ तो हम या तो सैलेड के रूप में करते हैं या फिर सब्जी में डालने के लिए करते हैं, यानी कि खाने के लिए ही प्याज का यूज़ होता है फ्रेंड्स। लेकिन आज एक बहुत अच्छा सा टिप्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं फ्रेंड्स, प्याज का अलग तरीके से यूज़ करेंगे, किस तरह से यूज़ करेंगे चलिए बताते हैं आपको, जो कि बहुत ही अच्छा है। अगर आप इस तरीके से यूज़ करते हैं तो यकीन मानिए आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो क्या करना है, हमें प्याज को ऊपर से कट कर लेना है, जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है वैसे ही कीजिएगा। ऊपर वाला हिस्सा हमको चाहिए, बाकी का प्याज हमें नहीं चाहिए, बाकी का हम ऐसे ही रख देंगे। तो इसका करना क्या है फ्रेंड्स, इसका हम यूज़ करने वाले हैं आज अपने घर के बोर्ड्स को क्लीन करने के लिए। जो स्विच बोर्ड होते हैं ना, इनको क्लीन करने के लिए। आपने देखा होगा अक्सर स्विच बोर्ड जो है बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, फिर हम सोचते हैं कि इसको क्लीन किस तरीके से किया जाए, क्योंकि इसको पानी से तो क्लीन नहीं कर सकते हैं, वरना करंट लग लगने का डर है। तो इसको एक बहुत अच्छे तरीके से क्लीन करेंगे फ्रेंड्स। इसको हम आज क्लीन करने वाले हैं प्याज की मदद से। प्याज की मदद से क्या होता है, आपको अलग से सर्फ साबुन वगैरह किसी भी चीज़ की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ प्याज से ही ये जो स्विच बोर्ड है आराम से क्लीन हो जाता है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से क्लीन करना है। और अब जब ये अच्छे से क्लीन हो चुका है तब हम इसको एक टिश्यू पेपर की मदद से अच्छे से पोंछ देंगे। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, हमारा जो बोर्ड है बहुत ही आराम से क्लीन भी हो जाएगा और उसी के साथ में हमें इसको क्लीन करने के लिए पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि पानी के यूज़ से हम इसको साफ़ नहीं कर सकते हैं। अच्छा, अगर आप सोचेंगे कि हमने इसको कॉलिन से क्यों नहीं साफ़ किया, तो हाँ हम इसको कॉलिन से साफ़ कर सकते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि घर में कॉलिन ख़त्म हो जाता है, तो ऐसे कंडीशन में आप प्याज का यूज़ कर सकते हैं आराम से। बहुत ही अच्छी टिप्स है फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। तो चलिए ऐसी बेहतरीन सी टिप्स एक और देख लेते हैं फ्रेंड्स, जो कि है डायपर्स को लेकर के। अच्छा, डायपर का यूज़ तो हम बस छोटे बेबीज़ को पहनाने के लिए ही किया करते हैं, लेकिन फ्रेंड्स आज एक डायपर का बहुत ही अच्छा सा यूज़ हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये बहुत ही अच्छी टिप्स है, अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो यकीन मानिए इससे आपको बहुत ही बेनिफिट होगा। क्या करना है, हमने यहाँ पे एक तवा रखा है और इसमें थोड़ा सा नमक डाला है। थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे। हमने थोड़ा सा इसमें पानी भी डाला है ताकि थोड़ा गीला हो सके, और उसके बाद से इसको एक चम्मच की मदद से अच्छे से चलाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, नमक जो है मेल्ट होगा तवे पे और ये बहुत अच्छा सा एक डोसा बन जाएगा। तो बस इस तरीके से इसको मिक्स कर लेना। मिक्स करने के बाद से हमें डायपर को लेना है उल्टे साइड से और उसके बाद से हल्दी और नमक को इस तरीके से इस पर लगाना है। आप देखेंगे थोड़ी देर में हल्दी और नमक जो है पूरा अच्छे से डायपर के ऊपर चिपक जाएगा। अच्छा, इसका हम यूज़ किस तरीके से करेंगे फ्रेंड्स, आपने देखा होगा बहुत बार कुछ लोगों के घुटने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, यानी कि दर्द होता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। खास करके हमारे घर में जो बड़े बुजुर्ग लोग होते हैं उन लोग को ये सारी प्रॉब्लम ज़्यादा आती है कि घुटने में दर्द होता है या फिर कई बार कलाई में दर्द होता है, मोच आ जाती है इस वजह से, या फिर नॉर्मली ठंड की वजह से भी कई बार लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो फ्रेंड्स आप इसका यूज़ किस तरीके से कर सकते हैं, आप इसका यूज़ कर सकते हैं बहुत ही अच्छे से।
सिकाई के लिए। देखिए, इसको अगर हम एज it is ये डायपर का यूज़ इसलिए किया है कि ताकि आराम से हम इसे वेयर कर सकें। देखिए, अगर आप चाहें तो आराम से इसको अपने घुटने के ऊपर भी बाँध सकते हैं। अगर आपको कलाई में प्रॉब्लम है, यानी कि हाथ की कलाई में प्रॉब्लम है तो आप इसको इस तरीके से लगा सकते हैं। हल्दी और नमक से क्या होता है फ्रेंड्स, जो दर्द होता है उसमें आराम मिलता है, इसलिए हल्दी और नमक को बांधा जाता है। तो कई बार तो हम गर्म पट्टी का यूज़ करते हैं इस तरीके से बांधने के लिए, लेकिन अगर आपके पास गर्म पट्टी नहीं है और इमरजेंसी है तो आप इस तरीके से, अगर आपके घर में डायपर पड़ा हुआ है तो आप इस तरह से उसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको रात भर इस तरह से लगा के छोड़ दीजिएगा फ्रेंड्स, आप देखेंगे सुबह तक आपका जो दर्द है वो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। तो ये बहुत अच्छी टिप्स है फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आपको ये भी अच्छी लगी होगी। अच्छा, यूज़ कर लेने के बाद से डायपर को हमें फेंकना नहीं है, यानी कि जब हम इसे रात भर के लिए बांध करके छोड़ते हैं तो सुबह उठ के हमें इसे फेंकने की ज़रूरत नहीं है। इसका और भी दूसरी तरह से हम यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ये डायपर कोई ख़राब तो है नहीं, डायपर तो सही है, तो हम इसका और भी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। किस तरह से यूज़ कर सकते हैं चलिए बताते हैं। अच्छा, कई बार क्या होता है किचन में पानी वगैरह गिर जाता है, जिसकी वजह से उसे सूखने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे एक छोटा सा टिप्स का यूज़ कीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए, जब कभी भी ऐसा हो पानी गिर जाए या फिर दूध वगैरह गिर जाए इस तरीके से, तो आप इसको बहुत अच्छे से डायपर की मदद से क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि डायपर में जो कॉटन होता है बहुत ही अच्छे से पानी को या किसी भी मॉइस्चर को आराम से सोख लेता है, जिसकी वजह से बहुत अच्छे से ये सूख जाता है। तो इसको दो से तीन बार आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद से जब डायपर ख़राब हो जाए फिर आप इसे फेंक दीजिएगा। ये आपकी चॉइस है, अगर आप इस तरीके से इसको यूज़ करना चाहते हैं तो कीजिएगा, वरना आप उसे मॉर्निंग में फेंक भी सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के अपनी अगली टिप्स भी देख लेते हैं जो कि बहुत यूज़फुल है। अच्छा, बहुत बार प्रॉब्लम क्या आती है, आपने देखा होगा जब लेडीज़ गोल्ड की कोई भी चीज़ पहनती हैं, यानी कि मंगलसूत्र हो गया या फिर कान में हो गया या फिर रिंग वगैरह हो गई, इयरिंग जो भी है, गोल्ड के जो भी चीज़ें होती हैं, आपने देखा होगा कुछ टाइम के बाद से वो डल पड़ने लगती है, यानी कि कई बार उसमें बहुत ज़्यादा डस्ट हो जाता है, डस्ट जमा हो जाता है। फिर हम इसे सोचते हैं कि किस तरीके से क्लीन करवाएं, फिर हम इसे मार्केट में लेके जाते हैं, यानी कि सुनार के पास लेके जाते हैं क्लीन करवाने के लिए। लेकिन फ्रेंड्स, अब इतना तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से घर में ही गोल्ड को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर सकते हैं और इससे आपको कोई टेंशन भी नहीं होगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि अगर जो आपका ज्वेलर है अगर वो सही नहीं है तो कई बार ऐसा भी लोग करते हैं कि सोने को जो है झाड़ लेते हैं, ऐसा आपने बहुत बार सुना होगा पहले। तो फ्रेंड्स, बाहर ले जाके हम क्यों रिस्क लें, क्यों ना हम इसको घर में ही अच्छे से क्लीन करें ताकि इसकी जो साइन है वो भी वापस आ जाए और साथ ही साथ इसमें जितने भी डस्ट गंदगी जो भी हो वो सब आराम से निकल जाए। तो इसको किस तरीके से हम कर सकते हैं फ्रेंड्स, चलिए आपको बताते हैं। यकीन मानिए अगर आप इस टिप को यूज़ करते हैं तो आपकी जो गोल्ड की साइन है वो बिल्कुल ही बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक कटोरी में थोड़ा सा गुनगुना पानी लिया है और उसी में हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे हाथों से। और उसके बाद गुनगुने पानी का ही यूज़ कीजिएगा फ्रेंड्स, नॉर्मल पानी का यूज़ मत कीजिएगा। और उसके बाद से हम इसमें जो भी हमारी गोल्ड की ज्वेलरी है वो हम इसमें डाल देंगे। आप देखेंगे कि हल्दी की वजह से जो गोल्ड पे साइन आता है वो बहुत ही अच्छा आता है और साथ ही साथ जो इसमें डस्ट होता है वो भी क्लीन हो जाता है।
तो ये देखिए, हम आपको धो के भी दिखा देते हैं। तो इसमें हम अपना मंगलसूत्र भी डाल देंगे और फिर इसको सिर्फ़ दो मिनट के लिए भी आप चाहें तो छोड़ सकते हैं और उसके बाद से फिर इस तरीके से आप क्लीन कर लीजिएगा। हम तो यहाँ साथ के साथ ही क्लीन कर लेंगे क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि मैं अक्सर इस तरीके से क्लीन करती रहती हूँ तो हमारी जो भी गोल्ड की ज्वेलरी है वो गंदी नहीं होती है। हम महीने में, दो महीने में एक बार इस तरह से क्लीन कर लेते हैं। तो इससे क्या होता है, इसकी जो शाइनिंग है वो भी बढ़ जाती है और साथ ही साथ इसमें जो डस्ट बैठ जाता है वो भी निकल जाता है। तो आप खुद ही देखिए कि कितना अच्छे से ये साइन कर रहा है। तो इस टिप को ज़रूर से आजमाइएगा फ्रेंड्स और कैसा रहा आपका रिज़ल्ट हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। तो उम्मीद करते हैं आज की ये टिप्स भी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। अच्छा एक चीज़ और यहाँ पे डस्ट और गंदगी को साफ़ करने के लिए आप यहाँ पे छोटे से ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। ब्रश की मदद से आप आराम से सारी गंदगी को निकाल सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी ज्वेलरी में थोड़ा ज़्यादा ही डस्ट बैठा हुआ है तो आप आराम से उसको किसी ब्रश की हेल्प से निकाल सकते हैं। और उसके बाद से फिर इसको थोड़ा सा वॉश कर लीजिएगा और ये लीजिए बिल्कुल तैयार है आपकी गोल्ड की ज्वेलरी वेयर करने के लिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स सारा डस्ट वगैरह भी क्लीन हो गया और हमारी जो ज्वेलरी है उसमें शाइनिंग भी आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी है। तो उम्मीद करते हैं टिप्स अच्छी लगी होगी। तो चलिए अब बढ़ते हैं ऐसी बेहतरीन सी टिप्स की ओर। अच्छा एक चीज़ और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया, तो प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन करेंगे तो इससे क्या होगा, हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकेगी। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा, हो सकता है इससे उनको भी कुछ हेल्प मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, अपनी अगली टिप्स भी देख लेते हैं। अच्छा, बहुत बार क्या होता है, आपने देखा होगा घर में कंघियाँ जो होती हैं बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती हैं, फिर हमें उसे साफ़ करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, आज एक छोटा सा टिप्स आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो यकीन मानिए इसकी मदद से आप अपनी कंघियों को मिनटों में क्लीन कर पाएंगे, आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा इसको क्लीन करने में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने तीन कंघी लिए जो कि तीनों की तीनों बहुत ज़्यादा गंदी हैं। तो हम इसे किस तरीके से साफ़ करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने यूज़ किया आज पानी का यूज़ हम नहीं कर रहे हैं, आज हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं पाउडर का। तो कोई सा भी एक पाउडर का यूज़ आप कर सकते हैं। और उसके बाद से पाउडर डालने के बाद क्या होता है फ्रेंड्स, जब आप ब्रश से इस तरीके से घिसेंगे तो इसमें जितनी भी गंदगी होती है कंघियों में वो आराम से निकल जाएगी। आप इस टिप को एक बार ज़रूर से आजमा करके देखिएगा, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। इस तरह से बहुत आसानी से कंघी साफ़ हो जाती है। इतना जल्दी साफ़ तो तब भी नहीं होता जब आप इसको पानी से क्लीन करते हैं, यानी कि पानी से धोते हैं। तो इस टिप का यूज़ कीजिएगा फ्रेंड्स, बस थोड़ा सा पाउडर डालना है आपको ऊपर और इस तरह से इसकी मदद से अच्छे से कंघियों को साफ़ कर लेना है। इसको साफ़ करने के लिए आप किसी पुराने ब्रश का यूज़ कीजिएगा और अगर आपके पास कोई पुराना ब्रश नहीं है तो आप यहाँ पे कपड़े धोने वाले ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। हालांकि जो इस तरीके के ब्रश होते हैं, टूथब्रश जो होते हैं, इसकी मदद से बहुत अच्छे से कंघी जो है साफ़ हो जाती है। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स टिप्स अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और साथ ही साथ वीडियो में कौन सी टिप्स आपको सबसे अच्छी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और कौन सी टिप्स आपको पसंद नहीं आई प्लीज़ हमें वो भी कमेंट करके बताएं, ताकि हमें पता चल सके कि हमारे व्यूअर्स को किस तरीके की टिप्स पसंद आ रही हैं।
और आप किस जगह से इस वीडियो को देख रहे हैं फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा ताकि हमें ये पता चल सके कि आप कहाँ कहाँ से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तीनों कंघियाँ जो है बिल्कुल ही क्लीन हो चुकी हैं। तो आप इन टिप्स को ज़रूर से आजमाइएगा फ्रेंड्स, ये आप लोग को डेफिनेटली पसंद आएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching. ऐसी बहुत सारी वीडियोस पहले से चैनल पे एक बार ज़रूर।